है ना, कोई दिक्कत की बात नहीं। देखो तो एक चीज तुम याद रखना आगे बढ़ने से पहले कि हम डायरेक्शन कैसे डिसाइड करते हैं, है ना। सपोज करो मैं तुम्हें बोलूं कि ये डायरेक्शन होती है पॉजिटिव एक्स, इसको डिनोट करते हैं हम आई कैप से। ये होती है नेगेटिव एक्स, इसको डिनोट करते हैं माइनस आई कैप से। ये होती है पॉजिटिव वाई, इसको डिनोट करते हैं हम जे कैप से। ये होती है नेगेटिव वाई, इसको डिनोट करते हैं हम माइनस जे कैप से। एक तो यार तुम्हें ये पता होना बहुत जरूरी है, है ना, ये तुम्हें पता होना बहुत जरूरी है क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे जाके तुम इसके लिए क्वेश्चन नहीं कर पाओगे। तो ये डायरेक्शन होती है तुम्हारी आई कैप, ये होती है माइनस आई कैप, ये होती है जे कैप और ये होती है तुम्हारी माइनस जे कैप। तो plus x minus x, plus y minus y. तो जैसे मान लो कि मैं तुम्हें बोलूं कि इलेक्ट्रिक फील्ड मान लो इधर की तरफ है और मान लो कि आपको इलेक्ट्रिक फील्ड दे रखी है 20 न्यूटन पर कूलम। क्या दे रखी है? मान लो आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड इधर की तरफ है और आपको दे रखी है 20 न्यूटन पर कूलम। तो आप इलेक्ट्रिक फील्ड को कैसे लिखोगे? देखो ऐसे लिखोगे 20 और डायरेक्शन क्या है? आई कैप। डायरेक्शन क्या है इलेक्ट्रिक फील्ड की? आई कैप। तो इस तरीके से हम लोग डायरेक्शन निकालते हैं। क्या निकालते हैं? डायरेक्शन निकालते हैं। जैसे मान लो मैं तुम्हें बोल दूं कि इलेक्ट्रिक फील्ड ऊपर की तरफ है, क्या है? इलेक्ट्रिक फील्ड ऊपर की तरफ है और आपको दे रखी है 40 न्यूटन पर कूलम। तो यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड आप क्या लिखोगे? 40 और डायरेक्शन क्या है? जे कैप। तो आपको वैल्यू के साथ साथ क्या लिखना पड़ता है? आपको वैल्यू के साथ लिखना पड़ता है डायरेक्शन। तो इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू कितनी है? 40 और डायरेक्शन क्या है? जे कैप। तो मैंने क्या लिखा इसको? 40 जे कैप। आया समझ में? किसी को इसमें कोई डाउट है तो पूछो यार, किसी को इसमें कोई डाउट है तो पूछो कि सर ये डायरेक्शन हमें नहीं आ रही, वापस बता दो। ठीक है, तो अब तुम एक चीज ध्यान से सुनना, कुछ बेसिक्स है जो मैं तुम लोगों को बता देता हूं क्योंकि तुम में से काफी लोग नए हो, तो कुछ बेसिक्स है, अब ध्यान से सुनना। सबसे पहला बेसिक क्या है, देखो दुनिया में अगर कहीं पे भी कोई चार्ज होता है ना, दुनिया में कहीं पे भी कोई चार्ज, तो उस चार्ज से क्या निकलती है? इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस निकलती है। क्या निकलती है? Electric field lines. तो दुनिया में अगर कोई भी चार्ज है अपनी दुनिया में, तो वहां से क्या निकलती है? इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस निकलती है। और याद रखना, अगर चार्ज पॉजिटिव होता है ना तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस बाहर की तरफ होती है। अगर आपका चार्ज नेगेटिव होता है ना तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस कहां पे होती है? ऐसे अंदर की तरफ होती है। ठीक है, एक बेसिक तुम्हें ये याद रखना है। क्या बेसिक चीज है कि दुनिया में अगर कहीं पे भी चार्ज पड़ा हुआ है तो उस चार्ज के आसपास क्या होगी? Electric field lines. जैसे तुमने दसवीं में पढ़ा होगा कि दुनिया में अगर कहीं पे भी मैग्नेट है तो मैग्नेट के आसपास क्या होती है? Magnetic field line. वैसे ही चार्ज के आसपास क्या होती है? Electric field line. और एक और कंसेप्ट याद रखना कि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन चालू कहाँ पे होती है? पॉजिटिव पे, और देखो खत्म कहाँ पे होती है? नेगेटिव पे। तो अगर मान लो मैं इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन ऐसे बनाता हूँ, इस तरीके से। तो इसका मतलब क्या है कि इधर बहुत सारा पॉजिटिव चार्ज पड़ा हुआ है, इधर बहुत सारा नेगेटिव चार्ज पड़ा हुआ है। क्योंकि इलेक्ट्रिक फ़ील्ड चालू कहाँ पे होती है? पॉजिटिव पे, और खत्म कहाँ पे होती है? नेगेटिव पे। तो एक कंसेप्ट तुम्हें याद रखना है। कौन सा कंसेप्ट तुम्हें याद रखना है कि दुनिया में अगर कहीं पे भी कोई चार्ज पड़ा हुआ है ना तो चार्ज के आसपास क्या होती है? इलेक्ट्रिक फ़ील्ड लाइन होती है। तो चार्ज अगर पॉजिटिव है तो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड लाइन बाहर की तरफ़, चार्ज अगर नेगेटिव है तो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड लाइन कहाँ पे होती है? अंदर की तरफ़ होती है। ठीक है? और दूसरा जो मैंने तुम्हें अभी सिखाया डायरेक्शन, तो एक बार मैं वापस बता देता हूँ डायरेक्शन कैसे निकालते हैं, वापस सुन लेना क्योंकि उसके बिना कोई पढ़ाने का मतलब नहीं। देखो ये डायरेक्शन होती है आई कैप, ये होती है जे कैप, ये होती है माइनस आई कैप, और ये क्या होती है? माइनस जे कैप। मतलब positive x i cap, negative x minus i cap, positive y j cap, negative y minus j cap. तो अब सबसे पहला क्वेश्चन है कि Electric Flux होता क्या है? What do we mean by electric flux? तो क्या मतलब है Electric Flux का? तो Electric Flux का मतलब होता है number of electric field lines. Electric Flux का मतलब होता है number of electric field lines passing from an area. तो Electric Flux का मतलब होता है कि किसी भी एरिया से कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन पास कर रही है। पास करने का मतलब है कि आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन एरिया को चीर के जानी चाहिए। चीर के जाने का मतलब क्या है? देखो यहाँ पे तुम सबको डायग्राम दिख रहा है, देखो ये वाला पहला वाला डायग्राम देखो, तो ये आपकी Electric Flux है। देखो यहाँ पे आप तुम सबको ये ब्लू कलर की लाइन दिख रही है, देखो ये Electric Flux है, क्योंकि आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन क्या कर रही है? एरिया को ऐसे चीरते हुए जा रही है। जैसे यहाँ पे एक एनिमेशन है, इसको देखो, तो देखो ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन क्या कर रही है, देखो एरिया में घुस गई, तो यहाँ पे आपका Electric Flux कितना हो गया? चार। कि आपके इस एरिया से कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन पास कर रही है? चार। तो Electric Flux का मतलब क्या होता है? Electric Flux का मतलब होता है number of electric field lines passing from an area. तो Electric Flux का मतलब क्या होता है? किसी भी एरिया से कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन पास कर रही है। आया समझ में? याद रखना ये एक स्केलर क्वांटिटी है। कौन सी क्वांटिटी है? स्केलर क्वांटिटी है। ठीक है, तो Electric Flux का मतलब क्या है? Number of electric field lines passing from an area. कौन सी क्वांटिटी है? स्केलर क्वांटिटी। पता है स्केलर क्यों है? अब देखो समझना कि ये स्केलर क्यों है। कि मान लो ये कोई तीन एरिया बना रखे मैंने, मान लो पहले एरिया में से इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन ऐसे पास कर रही है, दूसरे एरिया में इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन ऐसे पास कर रही है, तीसरे एरिया में इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन ऐसे पास कर रही है। तो अगर मैं तुम्हें पूछूँ कि बताओ इन तीनों में से कितना Electric Flux है, तो Electric Flux का मतलब होता है number of electric field lines passing from an area. किसी भी एरिया से कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन पास कर रही है, देखो यहाँ पे कितनी पास कर रही है, दो, यहाँ पे कितनी पास कर रही है? दो। यहाँ पे कितनी पास कर रही है? दो। तो आपकी इलेक्ट्रिक फ़ील्ड लाइन कैसे भी पास करे मतलब कोई भी डायरेक्शन हो, मुझे क्या फ़र्क पड़ता है? ऐसे पास करे, ऐसे पास करे, ऐसे पास करे, तीनों में अपना आंसर तो टू ही आया। तो सिंस हमको इसकी डायरेक्शन से कोई मतलब नहीं है तो ये कौन सी क्वांटिटी है? ये एक स्केलर क्वांटिटी है। आया तुम्हें समझ में? तो Electric Flux का मतलब क्या होता है? जिसको नहीं पता वापस सुनना, किसी भी एरिया से कितनी इलेक्ट्रिक फ़ील्ड लाइन पास करती है, उसको बोलते हैं हम Electric Flux. तो number of electric field lines passing from an area is Electric Flux, और ये कौन सी क्वांटिटी है? ये एक स्केलर क्वांटिटी है। आया तुम्हें समझ में? अब तक किसी को कोई भी डाउट है तो तुम बेझिझक मुझसे पूछ सकते हो कि सर ये वापस बता दो हमें। कोई भी डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है ना। मेघना कोई डाउट है, अनुष्का कोई डाउट है, कुशाग्र कोई भी डाउट है तो पूछो प्लीज यार।
सर फ्लक्स वर्ड का मीनिंग क्या होता है?
फ्लक्स का मतलब होता है फ्लक्स का मतलब है फील्ड लाइंस। तो फ्लक्स का मतलब होता है कि लाइक कितना कितना फील्ड लाइन किसी भी जगह से पास कर रहा है। अब Electric Flux भी हो सकता है, मैग्नेटिक फ्लक्स भी हो सकता है, ग्रेविटेशनल फ्लक्स भी हो सकता है। फ्लक्स का मतलब है कितना लाइन पास कर रहा है। तो Electric Flux का मतलब होता है number of electric field lines passing from an area. तो किसी भी एरिया से कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन पास करती है उसको बोलते हैं हम Electric Flux. ठीक है, अब तुम एक, एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट ध्यान से सुनना। Electric Flux तभी होता है जब आपकी लाइन एरिया को चीर के जाती है। तो जैसे मान लो मैं तुम्हें पूछूँ कि ये मेरे पास कोई एरिया है और इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन ऐसे पास कर रही है, ऐसे, तो आप मुझे बताओ क्या इसमें से कोई भी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन ऐसी है क्या जो आपके एरिया के अंदर घुस रही हो? नहीं है। तो इस केस में आपका फ्लक्स कितना है? जीरो है। आया तुम्हें समझ में? तो Electric Flux तभी होता है जब आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन एरिया में से घुस के निकल जाए। क्या करे? घुस के निकल जाए। जैसे मान लो मैं तुम्हें पूछूँ कि ये कोई एरिया है और आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन ऐसे पास कर रही है, तो अब आपको मुझे बताना है कि कितना फ्लक्स है। सोचो कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन पास कर रही है, देखो दिमाग लगाओ, तीन पास कर रही है तो यहाँ पे Electric Flux कितना हो गया? तीन, है ना। तो Electric Flux का मतलब क्या होता है? Number of electric field lines passing from an area. अब Electric Flux निकालने का एक तरीका होता है। क्या तरीका होता है? लिखो अपनी कॉपी में। तो सब अपनी कॉपी में Electric Flux का फॉर्मूला लिखेंगे। Electric Flux का फॉर्मूला होता है ई डॉट ए, या फिर इसको अपन लिख सकते हैं ई ए कॉस थीटा। तुम घबराना मत, मैं तुम्हें ये फॉर्मूला यूज करना सिखाऊँगा अभी, ठीक है? कोई घबराने की जरूरत नहीं है। एक बार चुपचाप खाली क्या करो, ये फॉर्मूला लिख लो, कुछ सोचने की जरूरत नहीं है, खाली फॉर्मूला लिखो। यहाँ पे फाई का मतलब होता है, ये जो होता है इसको फाई बोलते हैं, इसका मतलब होता है Electric Flux.
ठीक है? ये जो ई होता है ना, इसका मतलब होता है इलेक्ट्रिक फ़ील्ड ठीक है? ये जो ए होता है ना, इस ए का मतलब है एरिया वेक्टर देखो यहाँ पे ए के ऊपर बार लगा रखा है एरिया वेक्टर ई के ऊपर बार लगा रखा है इलेक्ट्रिक फ़ील्ड वेक्टर और ये Electric Flux और ये जो थीटा होता है ना, ये थीटा किसके बीच का एंगल होता है लिखो अपनी कॉपी में। थीटा होता है angle between electric field vector and area vector लिख लो एक बार अपनी कॉपी में। सब लिख लो, कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है, मैं तुम्हें फॉर्मूला यूज़ करना सिखाऊँगा, है ना? मैं तुम्हें डॉट प्रोडक्ट भी सिखाऊँगा अभी और मैं तुम्हें फॉर्मूला भी यूज़ करना सिखाऊँगा। कोई घबराने की बात नहीं, आराम से लिख लो पहले इसको। पहले लिख लो इसको, फिर अपन आगे बढ़ेंगे। ठीक है? तो फाई का मतलब Electric Flux ई का मतलब इलेक्ट्रिक फ़ील्ड ए का मतलब एरिया वेक्टर और ई डॉट ए को अपन लिख सकते हैं ई ए कॉस थीटा तो तुम चाहे ये फॉर्मूला यूज़ करो या ये यूज़ करो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और थीटा कौन सा एंगल होता है? थीटा होता है angle between electric field vector and area vector ठीक है, अब देखो मैं तुम्हें इसको यूज़ करना सिखाता हूँ। अब तुम सब मेरे साथ साथ चलना। एक अगर तुम्हें नहीं पता हो कि डॉट प्रोडक्ट कैसे करते हैं तो लिख लो। वैसे ये ग्यारहवीं कक्षा में आता है, पर फिर भी तुम्हें नहीं पता है तो लिख लो। I डॉट I one होता है जे डॉट जे वन होता है के डॉट के वन होता है। और अगर तुम किसी और के साथ करते हो ना, जैसे I dot J तो ज़ीरो होगा, और जे डॉट I भी क्या हो जाएगा ज़ीरो। I dot के भी ज़ीरो होता है, और के डॉट I भी क्या हो जाएगा ज़ीरो। और सिमिलरली के डॉट जे क्या होता है ज़ीरो, और जे डॉट के भी क्या होता है ज़ीरो। तो दोनों अगर सेम है तो डॉट प्रोडक्ट वन हो जाएगा, दोनों अलग अलग है तो डॉट प्रोडक्ट ज़ीरो हो जाएगा। तो अगर तुम्हें पता है तो भी लिख लो, तुम्हें नहीं पता है तो भी लिख लो, क्योंकि ये आगे काम आएगा। लिख लो अपनी कॉपी में। ठीक है? तो अब हम आगे बढ़ते देखो। अब मैं तुम्हें एक चीज़ सिखाऊँगा। ये लिख लिया तुम लोगों ने सबने? ये कोई डाउट है तो बोल देना यार, है ना? ये मल्टीप्लीकेशन नहीं है बेटा, इसको बोलते हैं डॉट प्रोडक्ट। तो अगर ऐसे लिखा हो ना ए डॉट बी, इसका मतलब अपन इन दोनों वेक्टर का क्या कर रहे हैं? डॉट प्रोडक्ट कर रहे हैं। तो I dot I one, J dot J one, K dot K one. लेकिन अगर आप दो डिसिमिलर का करते हो, I dot J, J dot I, I dot K, K dot I, तो इनका ज़ीरो हो जाता है। ठीक है? अच्छा, अगर ये तुम्हें समझ में आ गया तो अब तुम सब ध्यान से सुनो। अगला जो अपना टॉपिक है वो है how to find How to find area vector. तो मैं तुम्हें एक एक करके बेसिक से बता रहा हूँ एरिया वेक्टर कैसे पता करते हैं। अब तुम सब ध्यान से इस टॉपिक को समझोगे। देखो, ये डायरेक्शन होती है आई कैप, ये होती है जे कैप, ये होती है माइनस आई कैप, ये होती है माइनस जे कैप। उसी तरीके से तुम्हें पता है थ्री डी में एक वेक्टर बाहर की तरफ निकलता है, ये होता है के कैप, और जो अंदर वाला है ये होता है माइनस के कैप, है ना। तो बाहर की तरफ मतलब आउटवर्ड्स, मतलब अपन जहाँ डॉट बनाते हैं ना आउटवर्ड्स, और क्रॉस बनाते हैं मतलब इनवर्ड। तो क्रॉस का मतलब अंदर की तरफ, डॉट का मतलब बाहर की तरफ। तो ये वेक्टर आई कैप होता है, ये J cap, minus I cap minus J cap, ये के कैप और वो माइनस के कैप, ठीक है। अब तुम समझना, देखो मान लो कि मैं तुम्हें बोलूं कि ये एक सर्कल है, इसका रेडियस है आर, तो आपको बताना है कि ये एक सर्कल है, देखो इस तरीके से पड़ा हुआ है, आपको बताना है कि इसका एरिया वेक्टर क्या होगा। तो देखो कैसे करते हैं, इसका एरिया वेक्टर कैसे लिखेंगे, अब तुम सब ध्यान से देखना। पहले आप मुझे बताओ इसका एरिया कितना है। अगर इसका रेडियस are है तो इसका एरिया कितना हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर. और याद रखना एरिया वेक्टर की डायरेक्शन एरिया के परपेंडिकुलर होती है। क्या होता है, area vector is perpendicular to area. ये कंसेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, एरिया वेक्टर एरिया के परपेंडिकुलर होता है। तो ध्यान से देखो ये डायरेक्शन कौन सी है, जे कैप, तो आपको यहाँ पे आके क्या लिखना है, जे कैप। आया समझ में? अगर मान लो यही तो मैं बोलता कि मैं नहीं यार मेरा सर्कल ऐसे पड़ा हुआ है, सर्कल का रेडियस है आर, अब आप मुझे एरिया वेक्टर लिख के बताओ, तो एरिया वेक्टर क्या होगा। देखो पहले एरिया कितना है, पाई आर स्क्वायर. अब इसके परपेंडिकुलर एक लाइन बनाओ, देखो ये कंपेयर करो, ये लाइन, ये रो कौन सा है, ये वाला, तो यहाँ पे आगे क्या आ जाएगा, आई कैप। ये हो गया इसका एरिया वेक्टर। आया तुम्हें समझ में कि नहीं समझ में आया? मान लो कि मैं तुम्हें बोलूं कि सर्कल ऐसा पड़ा हुआ है और मान लो इसका रेडियस है आर, अब आप मुझे बताओ कि इसका एरिया वेक्टर क्या होगा। तो ध्यान से देखो इस सर्कल का एरिया कितना है, पाई आर स्क्वायर. अब इसका एरिया वेक्टर कहाँ पे होगा, ऐसे बाहर की तरफ होगा, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, के कैप आ जाएगा। इस तरीके से किसी को इसमें कोई डाउट है तो अब तुम्हें मुझे पूछना पड़ेगा कि सर आपने एरिया वेक्टर कैसे लिखा, हमें बिल्कुल भी हवा नहीं लगी। डाउट है तो पूछो। एरिया वेक्टर एरिया के परपेंडिकुलर होता है। हाँ पूछो, प्लीज पूछो यार, क्या पता तुम्हारे चक्कर में बाकी सबके कंसेप्ट भी क्लियर हो जाए।
सर
हाँ पूछो
सर माइनस के कैप कैसे पता चलेगा?
यार। देख यश, तू या तो आई कैप लेना।
हाँ सर मतलब माइनस होगा तो।
हाँ मतलब देखो मेरी बात सुनो। जैसे तुम मुझे बोल सकते हो ना कि सर आपने जैसे एरिया बनाया तो सर एरिया वेक्टर तो ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, क्योंकि आपने बोला एरिया वेक्टर एरिया के परपेंडिकुलर होता है तो सर ये भी परपेंडिकुलर है, ये भी परपेंडिकुलर है, फिर आपने ये क्यों नहीं लिया? अरे यार, तुम ये भी ले सकते हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। पर मैं जनरली क्या करता हूँ, जो आई कैप वाला होता है वो लेता हूँ, जो जे कैप वाला होता है वो लेता हूँ, और जो के कैप होता है वो लेता हूँ। मैं माइनस वाले के चक्कर में पड़ता ही नहीं, क्योंकि फ्लक्स तो स्केलर क्वांटिटी है, आगे प्लस आए माइनस आए, क्या फ़र्क पड़ेगा? छोड़ दो उसको। तो तुम आई कैप जे कैप और के कैप ही लेना। ठीक है? जैसे मान लो कि आपका एरिया ऐसा है तो एरिया वेक्टर कहाँ आ जाएगा? इधर की तरफ़। अगर आपका एरिया ऐसा है तो एरिया वेक्टर कहाँ आ जाएगा? ऊपर की तरफ़। अगर मान लो आपका एरिया ऐसा है तो एरिया वेक्टर कहाँ आ जाएगा? बाहर की तरफ़। तो इस केस में के कैप, इस केस में आई कैप, इस केस में जे कैप। कोई डाउट है तो पूछो। कोई भी डाउट है तो तुम मुझसे पूछ सकते हो, जल्दी। एरिया वेक्टर में किसी को कोई डाउट है तो पूछो।
सर सर सर्कुलर बॉडीज पे होता है सर।
क्या? नहीं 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 नहीं, किसी पे भी हो सकता है, वही क्वेश्चन मैं दे रहा हूँ। तो अगर तुम्हें डाउट नहीं है तो तुम मुझे इसका एरिया वेक्टर लिख के बताओ। मान लो कि ये स्क्वायर है जो ऐसे पड़ा हुआ है, कोई बोलेगा नहीं, बस अपनी कॉपी में लिख लो, साइड लेंथ मान लो ए दे रखी है। मान लो कि ये स्क्वायर ऐसा पड़ा हुआ है, इस तरीके से। मान लो आपको साइड लेंथ ए दे रखी है, और मान लो कि आपका स्क्वायर ऐसे पड़ा हुआ है, और मान लो आपको साइड लेंथ ए दे रखी है। अब आपको इन तीनों केस में एरिया वेक्टर निकालना है। एरिया वेक्टर एरिया के परपेंडिकुलर होता है, तो जैसे इसकी बात करें तो एरिया वेक्टर उधर हो जाएगा, तो क्या आ जाएगा देखो एरिया वेक्टर। पहले एरिया कितना लिखो, स्क्वायर का एरिया होता कितना है, ए स्क्वायर, और डायरेक्शन क्या है, आई कैप। इसकी बात करो देखो, इसका एरिया वेक्टर क्या होगा ऊपर की तरफ, तो एरिया होगा कितना, area vector A square J cap, क्योंकि डायरेक्शन क्या है जे कैप। और तीसरे केस में ध्यान से देखो, इसका एरिया वेक्टर से बाहर की तरफ आएगा, तो होगा कितना, ए स्क्वायर, और यहाँ पे क्या आ जाएगा के कैप। आया तुम्हें समझ में कि नहीं समझ में आया? किसी को अब तुम में से कोई डाउट है तो पूछ लो, मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं आज की पूरी क्लास खाली एरिया एरिया वेक्टर पे लगा दूँगा, क्योंकि ये सेम टॉपिक वापस आएगा मैग्नेटिज्म में, सेम डिट्टो, बस तुम्हें वहाँ पे बी डॉट ए की जगह ई डॉट ए की जगह बी डॉट ए करना है, तो इसलिए अभी समझ लो। अब डाउट है तो पूछो मुझे। ओके, कोई डाउट नहीं है तो अब हम आते हैं Electric Flux कैसे निकालते हैं उस पर। तो फ्लक्स निकालने के दो फॉर्मूले हैं, या तो आप यूज कर सकते हो ई डॉट ए, या फिर आप यूज कर सकते हो ई ए कॉस थीटा। लेकिन याद रखना यहाँ पे थीटा का मतलब क्या होता है, angle between electric field vector and area vector. ठीक है, तो एक क्वेश्चन मैं कर रहा हूं, तुम्हें खाली उसको समझना है, अगला क्वेश्चन तुम्हें सॉल्व करना है। ठीक है, तो एक क्वेश्चन मैं कर रहा हूं तुम्हारे लिए, तो क्वेश्चन है ये, find electric flux through Square of side length A as shown in figure, as shown in figure. तो यहाँ पे आपके पास एक स्क्वायर पड़ा हुआ है ऐसा, और इसकी साइड लेंथ आपको ए दे रखी है, और आपको दे रखा है कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो इधर की तरफ है। क्या है? आपको दे रखा है कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो इधर की तरफ है और उसकी वैल्यू आपको दे रखी है ई। तो आपको बताना है कि Electric Flux कितना होगा। देखो अब मैं तुम्हें दोनों फॉर्मूले से करके बताता हूँ। किससे? मैं आपको दोनों फॉर्मूले से करके बताता हूँ। पहले अपन ये वाला फॉर्मूला यूज करते हैं, ई डॉट ए। तो मैंने तुम्हें इस क्लास के शुरू में ही बताया था कि ये डायरेक्शन कौन सी होती है, आई कैप होती है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड को तो अपन क्या लिख सकते हैं, ई आई कैप, ठीक है, डॉट। अब एरिया वेक्टर, अभी मैंने तुम्हें सिखाया कि एरिया वेक्टर कैसे निकालोगे। देखो साइड लेंथ कितनी है ए, तो एरिया हो जाएगा ए स्क्वायर, और एरिया वेक्टर एरिया के परपेंडिकुलर होता है, तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर जे कैप, तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर जे कैप। तो ई और ए स्क्वायर को अलग कर लो, जो भी अलग कर दो और खाली I dot J को छेड़ दो। अभी मैंने तुम्हें थोड़ी देर पहले सिखाया था कि I dot J क्या होता है, जीरो, तो आपका फ्लक्स कितना आ जाएगा, जीरो। आया समझ में कि नहीं समझ में आया? और इसी को मैं तुम्हें दूसरे फॉर्मूले से करके बताता हूँ। कौन सा? ई ए कॉस थीटा। तुम्हारी इच्छा हो तुम वो फॉर्मूला यूज कर सकते हो। इलेक्ट्रिक फील्ड तो ई है, एरिया आपका ए स्क्वायर है, अब थीटा ध्यान से देखो, आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड तो उधर की तरफ है, लेकिन आपका एरिया वेक्टर ऊपर की तरफ है, तो इन दोनों के बीच में एंगल कितना है, 90 है। तो कॉस 90 कितना होता है, अगर तुम्हें नहीं पता है तो कॉस 90 जीरो होता है, ये आ गया जीरो। आया समझ में? तो आपकी इच्छा हो आप वो फॉर्मूला यूज कर सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, पर दोनों से आंसर सेम ही आएगा। अब कोई डाउट है तो तुम मुझे बेझिझक पूछ सकते हो कि सर ये बिल्कुल हवा नहीं लगी, वापस बता दो हमें। कोई भी डाउट है तो पूछो।
सर हर क्वेश्चन को दोनों फॉर्मूले से कर सकते हैं क्या?
नहीं, हाँ सबको कर सकते हैं, लेकिन कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं ना जैसे तुम में से किसी के दिमाग में आया ही नहीं, मेरे को ताज्जुब हुआ कि सर आपने ये सिंपल सिंपल से समझा दिए, मान लो सर एरिया ऐसा पड़ा हुआ तो हम क्या करेंगे? तुम में से ये भी तो कोई पूछ सकता था कि सर आपने तो ये मस्त मस्त बता दिए जो हमें दो मिनट में समझ में आ गए, आपने ये तो बताया ही नहीं एरिया ऐसे हुआ तो मैं क्या करूंगा, है ना। ऐसा हुआ तो फिर तुम्हें इस नीचे वाले फॉर्मूले के पास जाना पड़ेगा। कैसे? देखो अब मैं तुम्हें समझाता हूं। जैसे मान लो कि तुम्हारे एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आता है कि सपोज करो कि ये सर्कुलर कॉइल है, मान लो तुम्हें इसका रेडियस दे रखा है आर, और मैं तुम्हें बोलता हूं कि यार ये तुम्हारी इलेक्ट्रिक फील्ड है, मैं बोलता हूँ कि ये आपकी इलेक्ट्रिक फ़ील्ड है, ठीक है? और मैंने मान लो तुम्हें ये वाला एंगल दे रखा है तीस डिग्री और इलेक्ट्रिक फ़ील्ड ई दे रखी है। अब मेरा क्वेश्चन है कि फाइंड Electric Flux. अब आपको बताना है कि Electric Flux कैसा होगा, कितना होगा। तो ऐसे क्वेश्चन में तो यार तुम्हें कौन से फॉर्मूले के पास जाना पड़ेगा? अपने नीचे वाले फॉर्मूले के पास, ई ए कॉस थीटा। देखो अब तुम सब ध्यान से देखना मैं इस क्वेश्चन को कैसे कर रहा हूँ। बेस्ट है फिजिक्स में फॉर्मूला याद करो, यूज करने का तरीका देखो। पहले ई की जगह ई लिख दो, कोई दिक्कत ही नहीं है सर, ई तो है अपने पास। एरिया मैंने बोला सर्कल है तो सामने पता पड़ रहा है सर्कल का एरिया कितना होता है, पाई आर स्क्वायर. अब आते थीटा पे। अब तुम सब लोग गलती क्या करते हो, क्वेश्चन में देखा नहीं कि 30 डिग्री, वहाँ पे पुट कर दोगे 30 डिग्री, गलत। यहाँ पे थीटा किसके बीच का एंगल है, इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया वेक्टर के बीच का एंगल। ध्यान से देखो, आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड तो उधर होगी, पर आपका एरिया वेक्टर तो ऐसे होगा ना, क्योंकि एरिया वेक्टर तो क्या होता है, एरिया वेक्टर एरिया के परपेंडिकुलर होता है। तो ये 30 डिग्री है तो ये कितना बचा, 60 डिग्री। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा कॉस 60 जो होता है हाफ। तो आपका आंसर क्या आएगा, half E pi R square. ये आपका आंसर है। आया तुम्हें समझ में कि नहीं समझ में आया? अब अगर तुम में से किसी को डाउट है तो पूछो कि सर आप ये क्या कर रहे हो, हमें वापस समझा दो। मेघना समझ में आ रहा है, अनुष्का क्लियर हो रहा है कि नहीं क्लियर हो रहा है?
Yes sir.
Sir एक सर एक और बार समझाओ।
कुशाग्र आप नए हो, कुशाग्र तुम्हें समझ में आ रहा है टॉपिक कि नहीं समझ में आ रहा है?
आ रहा है सर।
पक्का? क्योंकि ते-, तेरा है, तेरा ये टॉपिक एकदम शुरू से चालू हुआ है, इसलिए मैं पूछ रहा हूँ। यश क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा है?
यस सर, हो रहा है।
क्योंकि ना तुम बोलोगे ना सर खाली एरिया वेक्टर पढ़ाओ, मैं खाली यही पढ़ाऊँगा, क्योंकि एक चीज भी आ जाएगी तो क्वेश्चन हो जाएँगे, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन तुम लोगों को सॉल्व करना है, तो आप लोगों को सॉल्व करना है क्वेश्चन ही है, फाइंड Electric Flux, ठीक है। मैं डायग्राम बना रहा हूँ, तुम साथ साथ बना दो उसको। मतलब ये रेक्टेंगल है, मतलब रेक्टेंगल की एक साइड आपको एल दे रखी है और एक साइड मैंने आपको बी दे रखी है, ठीक है। और मैं तुम्हें बोल रखा है कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन है वो ऐसे है। अब यार अपन अपनी क्लास में तो नहीं है, वरना मैं चेक कर लेता कि तुम कैसे कर रहे हो, बट भरोसा है तुम पे कि तुम दोनों फॉर्मूले से निकाल के बताओ कि आंसर क्या आएगा, ठीक है। चालू करो, मैं तो करूँगा ही हूँ यहाँ पे तुम्हें समझाने के लिए, पर एक बार तुम अपने हिसाब से करो, करो। क्या आ रहा है मेघना, आ गया आंसर कि नहीं आया? कुशाग्र भाई, यश भाई, करो रे ओए। अबे गर्वित तू पिटेगा। अरे सरकमफ्रेंस क्यों ले रहा है इसकी?
देखो, मैं दोनों फॉर्मूले से करूँगा, है ना? तुम टेंशन मत लेना, मैं बहुत प्यार से करूँगा इसको। करेक्ट है मेघना, करेक्ट है बेटा। तो पहले अपन ई लिखते हैं। मैं तुम्हें क्या सिखाया था कि इलेक्ट्रिक फ़ील्ड कैसे लिखना है क्लास की शुरुआत में? ई आई कैप आएगा, एरिया वेक्टर कितना आएगा ध्यान से देखो। ये रेक्टेंगल है तो एरिया कितना आ जाएगा? लेंथ इंटू ब्रेड्थ और इसका एरिया वेक्टर भी कहाँ होगा इधर की तरफ़? तो ये आ जाएगा J cap oh sorry I cap ही आएगा। ठीक है तो ये कितना आ जाएगा देखो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड तो E I cap dot L B I cap तो आप ई एल बी को तो अलग कर लो और ब्रैकेट में क्या बचेगा? I dot I ये आई है ना? आई बना रखा है। क्योंकि देखो एरिया वेक्टर भी आपका इधर की तरफ़ है आई कैप में इलेक्ट्रिक फ़ील्ड भी आपकी इधर की तरफ़ है आई कैप में। तो I dot I तो वन होता है तो ये कितना आ जाएगा? ई एल बी आया समझ में? अब दूसरा तरीका ई ए कॉस थीटा तो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड तो ई है एरिया लेंथ इंटू ब्रेड्थ होता है। और ध्यान से देखो, आपकी इलेक्ट्रिक फ़ील्ड भी इधर, आपका एरिया वेक्टर भी इधर। तो अगर दोनों वेक्टर पैरेलल है तो उनके बीच में एंगल कितना होता है? ज़ीरो तो ये आ जाएगा cos zero cos zero one होता है तो आपका आंसर कितना आया? ई एल बी ये आपका आंसर है। आया तुम समझ में? मट्टा साहब, हिमांशु मट्टा भाई, तुम्हें समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है सर? कोई डाउट है अब कोई डाउट है तो प्लीज़ मुझसे पूछो, क्योंकि मैं अगला क्वेश्चन तुम्हें ही देने वाला हूँ।
हाँ सर आ रहा है ना।
Electric Flux से तुम्हें डेफिनेटली क्वेश्चन मिलेगा तो मेरे साथ अच्छे से प्रैक्टिस कर लो इसकी। और कोई डाउट है तो पूछो इसमें। लिख लो, आराम से लिख लो। मैं वैसे भी तुम्हें इस इस क्लास की रिकॉर्डिंग भी भेज दूँगा। ये जो पीडीएफ है ये भी भेज दूँगा, ताकि तुम कॉपी कर लेना, कुछ मिस हो जाए। और मैं तुम्हें शीट भी भेज दूँगा। पूछो, कोई डाउट है तो पूछो, वरना अपन अगले क्वेश्चन पे जा रहे हैं। अच्छा ठीक है। <coughs> अब एक क्वेश्चन तुम्हें लोगों को सॉल्व करना है। क्वेश्चन है ये, है ना? Just give me one minute तो मैं आपको एक रेक्टेंगुलर प्लेट दे रहा हूँ। आपको उसके थ्रू Electric Flux निकालना है, ठीक है? तो प्लेट आपकी ऐसे पड़ी हुई है। जस्ट गिव वन मिनट
सर आपकी वॉइस नहीं आ रही है।
अरे मैं बोल ही नहीं रहा हूँ तो कहाँ से आएगी यार?
Sorry sir.
ट्राई करो। कितना आएगा इसके Electric Flux? कितना आ रहा है? तो कितना होता है flux? E A cos theta होता है। कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड देखो, चालीस। एरिया कितना आ जाएगा? फोर टू जा एट। और थीटा किसके बीच का एंगल होता है? इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया वेक्टर के बीच का। तो देखो आपको इलेक्ट्रिक फील्ड ऊपर दे रखी है, ये आपका एरिया वेक्टर है, तो आपको वैसे ही एंगल कौन सा दे रखा है, इन दोनों के बीच का ही दे रखा है, तो कॉस थर्टी कितना हो जाएगा? रूट थ्री बाई टू। ये आपका आंसर है। ठीक है, और कोई डाउट है इसमें तो आप पूछ सकते हो मुझे, है ना, क्योंकि अब मैं ऐसा यूनिट पे जा रहा हूँ कि Electric Flux की ऐसा यूनिट कैसे लिखते हैं। किसी को इसमें कुछ पूछना है तो पूछो यार। ओके, अच्छा है ना, अब इसकी एसआई यूनिट क्या होती है देखो, तो लिखो एसआई यूनिट, टॉपिक लिखो अपनी कॉपी में। एसआई यूनिट मतलब आप जो आंसर लिखोगे उसकी यूनिट क्या लगाओगे, SI unit of Electric Flux। तो फ्लक्स की जो फॉर्मूला होता है वो होता है ई डॉट ए। तो अगर तुम्हें नहीं पता है तो अपन ने लिखा था, अभी क्या फॉर्मूला लिखा था, ई ए कॉस थीटा। देखो इलेक्ट्रिक फील्ड की यूनिट होती है न्यूटन अपॉन कूलम, जिसको नहीं पता है उनको मैं पढ़ा दूँगा कि आई कहाँ से, एरिया का होता है मीटर स्क्वायर। तो आपका Electric Flux का ऐसा यूनिट कितना होता है लिख लो, ये तुम्हें याद रखना है ना, newton upon coulomb into metre square. ठीक है, और कुछ पूछना है इसमें तो पूछो। अपन एक दो क्वेश्चन और कर रहे हैं, एक छोटा सा टॉपिक, एक छोटा सा टॉपिक और कर रहे हैं, फिर अपन क्लास खत्म करेंगे। और कुछ पूछना है तो पूछ लो इसमें। अब तक, अब तक किसी को कोई भी डाउट है कि सर फ्लक्स में हमें ये डाउट आ रहा है वो आ रहा है, तो पूछ सकते हो आप, है ना। ठीक है, तो नेक्स्ट टॉपिक लिखो अपनी कॉपी में, Electric Flux through, Electric Flux through closed surfaces. Topic लिखो अपनी कॉपी में, Electric Flux through closed surfaces. तो अगर मान लो कोई बंद सरफेस है तो उससे Electric Flux कैसे निकालते हैं। क्लोज सरफेस का मतलब है जैसे मान लो कोई क्यूब हो गया, है ना, जैसे मान लो कोई क्यूब हो गया, जैसे मान लो कोई स्फीयर हो गया, जैसे मान लो आपके पास कोई कोन हो गया, जैसे कोई, कोई क्यूबॉइड हो गया, तो इनको बोलते हैं क्लोज सरफेस। तो कैसे निकालते हैं देखो, तो यहाँ पे कन्वेंशन तुम्हें याद रखना है। क्या कन्वेंशन है कि flux entering The closed surface flux entering the closed surface is taken as negative. तो जो फ्लक्स सरफेस के अंदर एंटर करता है उसको अपन नेगेटिव लेते हैं। And flux exiting the closed surface and flux exiting the closed surface is taken as positive. और जो फ्लक्स बाहर निकलता है उसको अपन पॉजिटिव लेते हैं। तो मतलब अगर मान लो तुम्हारे पास कोई क्लोज सरफेस है, क्यूब है, सिलेंडर है, कोन है, क्यूबॉइड है, तो इनको बोलते हैं क्लोज सरफेस, मतलब थ्री डी। तो अगर मान लो जो फ्लक्स एंटर होता है उसको अपन नेगेटिव लेते हैं कि भैया यार पाँच इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन अंदर चली गई, तो आप बोलना माइनस पांच। कोई बोले यार भैया यार वहां से तो दस बाहर निकल रही है, तो आप लेना प्लस टेन। तो जो फ्लक्स अंदर जा रहा है नेगेटिव और जो फ्लक्स बाहर निकल रहा है उसको अपन क्या लेते हैं, पॉजिटिव। ठीक है, जैसे मैं तुम्हें एग्जांपल देता हूं इसका। सपोज करो कि ये अपने पास कोई अजीब सा क्लोज सरफेस है और मैं तुम्हें बोलता हूं कि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन जैसे पास कर रही है, ठीक है, तो मैं तुम्हें पूछूं कि बताओ कितना फ्लक्स अंदर जा रहा है, तो देखो यहां से अंदर जा रहा है, यहां से अंदर जा रहा है, तीन इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन अंदर जा रही है, तो कितना फ्लक्स अंदर जा रहा है, माइनस तीन, ये इनसाइड फ्लक्स। मैं पूछूं कितना फ्लक्स बाहर निकल रहा है, आउटसाइड, देखो यहां से बाहर निकल रहा है, यहां से बाहर निकल रहा है, यहां से बाहर निकल रहा है, तो ये हो जाएगा प्लस थ्री। तो इनसाइड कितना है, माइनस थ्री, आउटसाइड कितना है, फ्लक्स प्लस थ्री। तो कोई तुम्हें पूछे बताओ नेट फ्लक्स कितना है, तो माइनस थ्री प्लस थ्री कितना हो गया, जीरो। आया समझ में? तो जितनी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस अंदर जाती है वो होता है इनवर्ड फ्लक्स। तो इनवर्ड फ्लक्स आपको क्या लेना है, इनवर्ड मतलब जो फ्लक्स अंदर जा रहा है वो आपको लेना है नेगेटिव, और जो फ्लक्स बाहर निकलता है उसको अपन बोलते हैं आउटवर्ड फ्लक्स, जो फ्लक्स उसको अपन लेते हैं पॉजिटिव। तो जो फ्लक्स अंदर जाता है नेगेटिव, तो यहाँ पे अंदर जाने वाला तीन, बाहर निकलने वाला तीन, तो यहाँ पे कितना हो गया, नेट कितना हो गया, जीरो हो गया। आया समझ में? जैसे मान लो कि एक एग्जाम्पल तुम लिखो, तुम सॉल्व करो इसको। मान लो कि मैं तुम्हें बोलूं कि यार ये कोई क्लोज सरफेस है और ऐसी है इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस, तो आप मुझे बताओ इनवर्ड फ्लक्स कितना है, आप मुझे बताओ आउटवर्ड फ्लक्स कितना है, आप मुझे बताओ कि सर नेट फ्लक्स कितना है। सोचो क्या आएगा इसका आंसर। इनवर्ड, तुम्हें कोई भी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन अंदर जाते हुए दिख रही है क्या? नहीं, जीरो। कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन बाहर आते हुए निकल रही है? यहां से, यहां से, यहां से, यहां से, चार। तो नेट कितना हो गया, फोर प्लस जीरो, ये कितना आ गया, फोर आ गया।
आया समझ में कि नहीं समझ में आया? तो किसी भी क्लोज सरफेस के थ्रू Electric Flux कैसे निकालते हैं? जो Electric Flux अंदर जाता है नेगेटिव, जो बाहर निकलता है पॉजिटिव। तो inward flux is taken is negative, outward is taken is positive, और नेट फ्लक्स आपका ये आ जाता है। ठीक है, तो नेक्स्ट क्लास में अपन नेट फ्लक्स के आगे कंटिन्यू करेंगे और मैं एक टॉपिक रिवाइज कराऊँगा, वो टॉपिक है इलेक्ट्रिक फील्ड, क्योंकि तुम में से काफी लोग नए जुड़े हुए हैं तो उन्हें अगर नहीं आता है तो तुम आराम से पहले रिवाइज कर लियो, फिर अपन नेट फ्लक्स पे जाएँगे। ठीक है, चलो ओके यार, बाय बाय, टाटा, एंजॉय, मिलते हैं अपन परसों सेम टाइम पे। ठीक है,
Thank you sir.
Okay, bye bye.
Bye sir.
Bye sir.